Hello friends, welcome back to my channel. आज हम princess cut blouse की cutting और stitching करेंगे और यहाँ पर मैं मैं डिज़ाइन भी आपको एक बताऊंगी कि किस तरीके से हम बहुत ही आसानी से एक लेस वाला डिज़ाइन किस तरीके से बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, हम पहले हमने बैक पार्ट की cutting करनी है और फिर फ्रंट की cutting करनी है। तो यहाँ पर देखिए, रेडी लेंथ हमारी चौदह इंच है तो एक इंच उसमें ऐड कर लेंगे और यहाँ पर पंद्रह इंच पर हम मार्क मार्क कर देंगे। उसके बाद थोड़ी दूरी पर भी हमने पंद्रह इंच पर मार्क कर देना है। बैक नेक हमारा यहाँ पर बड़ा है तो हम तीरा साढ़े पाँच इंच का लेंगे, तो साढ़े पाँच इंच पर मैं यहाँ पर मार्क कर दूँगी। आर्म होल हम छः इंच लेंगे यहाँ पर और चेस्ट हमारे यहाँ पर है थर्टी नाइन इंचज़, तो पौने दस इंच पर यहाँ पर मार्क कर लेंगे और दो इंच या सवा दो इंच या ढाई इंच जितना भी आप चाहते हैं मार्जिन ले लेंगे। तो पौने दस इंच पर मैंने यहाँ पे मार्क किया और उससे आगे मैंने बारह इंच पर मार्क कर लिया। तो क्वार्टर इंच मैंने थोड़ा ज़्यादा ले लिया है मार्जिन के लिए। नीचे भी हमने बारह इंच पर मार्क किया और इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर ली है। और यहाँ पर हमने शेप डालनी है तो डेढ़ इंच पर मैं यहाँ पर शेप डालूँगी। डेढ़ इंच पर मार्क कर देंगे और बैक आर्म होल की हम शेप डालेंगे। तो यहाँ पर फोल्ड साइड ली है मैंने मार्किंग के लिए क्योंकि हमारा फ्रंट ओपन है और बैक पार्ट हमारा बंद रहेगा, तो इसलिए मैंने फोल्ड साइड से बैक पार्ट की cutting की है और बिल्कुल मार्किंग के ऊपर यहाँ पर हम cutting कर लेंगे। तो नेक की मार्किंग मैंने यहाँ पर नहीं की है क्योंकि नेक हमने बुकरम पर रेडी करना है, तो इस पीस को हम साइड रख देंगे अभी। और यहाँ पर देखिए ओपन साइड में हमने फ्रंट पीसेस की cutting करनी है। तो हाफ इंच देखिए मैंने मार्जिन के लिए ले लिया है, हुक पट्टी और आई पट्टी के लिए। और बिल्कुल ये मार्जिन छोड़ने के बाद हमने इस पीस को रखना है यहाँ पर, और जो भी मार्किंग करेंगे इस लाइन को छोड़कर ही हम करेंगे। तो देखिए जो बैक पार्ट है इसके साथ साथ हमने पूरी मार्किंग यहाँ पर उतार लेनी है और जो भी चेंजेस होंगे इसके बाद हम करेंगे फ्रंट पीसेस में। तो अब देखिए नीचे की साइड से हमने आधा इंच फ्रंट के पीसेस को बढ़ा लेना है। आधे इंच पर मैंने मार्क किया है और इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर ली है। और अब ऊपर की साइड जो हमने तीरा और आर्म होल मार्क किया था उसको फिर से मार्क करेंगे और वहाँ पर एक बॉक्स बना लेंगे, क्योंकि हमने जो प्रिंसेस कट की शेप डालनी है वो इसी साइड डालनी है। तो साढ़े साढ़े पाँच इंच मैंने तीरा लिया है, आर्म होल छः इंच लिया है और इस तरीके से बॉक्स बना लिया। अब हमने यहाँ से बस्ट पॉइंट लेना है, साढ़े दस इंच पर हम बस्ट पॉइंट लेंगे और चौड़ाई में मैंने ये प्लीट के लिए साढ़े तीन इंच लिया है। साढ़े तीन और पौने चार इंच आप इस साइज़ में ले सकते हैं। ऊपर से देखिए साढ़े दस इंच पे मार्क किया है, नीचे से भी साढ़े तीन इंच पर मार्क कर लेंगे और इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर लेंगे। तो अब देखिए हमने साइड्स में ऊपर की साइड एक इंच बढ़ाना है और नीचे की साइड हम दो इंच बढ़ा लेंगे और यहाँ पर इन दोनों लाइन को इस तरीके से ज्वाइन कर लेंगे। तो ये जो दो इंच यहाँ पर हमने बढ़ाया है, देखिए यहाँ पर हम प्लीट डालेंगे एक, उसमें ये मार्जिन कवर हो जाता है। तो यहाँ पर पौने दो इंच पर मैं मार्क करूँगी, जो साइड में दो लिया है हमने, थोड़ा सा ज़्यादा ले लिया कोई बात नहीं। तो पौने दो इंच मैंने इधर से लिया है और नीचे से भी पौने दो इंच मार्क किया है और इस तरीके से शेप डाल दिया है।
और यहाँ से हमने इस तरीके से शेप डालनी है। तो ये हो गई हमारी प्रिंसेस कट की मार्किंग। तो यहाँ पर देखिए नीचे की साइड से मैंने पौने दो इंच मार्क किया है और अब इस पॉइंट को हमने किनारे वाले इस पॉइंट से मैच करना है। तो इस तरीके से हम इन दोनों पॉइंट को ज्वाइन कर लेंगे और यहाँ पर हो गई है हमारे प्रिंसेस कट ब्लाउज़ की मार्किंग। यहाँ पर नेक की मार्किंग कर लेंगे तो ये आधा इंच छोड़ने के बाद मैंने सवा दो इंच पर मार्क किया है। नीचे से भी साढ़े छः इंच पे मार्क किया है। चौड़ाई में हम यहाँ पर ढाई इंच पे मार्क करेंगे। एक बॉक्स बना लेंगे और राउंड नेक की शेप डाल देंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से देखिए शेप भी डल गई है। तो अब हमने यहाँ पर cutting कर लेनी है। सेम मार्किंग के ऊपर ही हमने cutting करनी है। तो यहाँ पर stitching मैं आपको थोड़ा शॉर्ट में बताऊँगी क्योंकि पहले भी मैंने आपके साथ princess cut blouse की stitching share की है। तो डिटेल में अगर आपको वीडियो देखनी है तो आप वो वाली वीडियो देख सकते हैं। तो यहाँ पर प्रिंसेस कट के पार्ट में बाद में ही कट करूँगी stitching करते हुए। चाहे तो आप अभी भी कट कर सकते हैं और चाहे बाद में, जैसा आपको इजी लगे वैसा कर सकते हैं। तो मैं बाद में ही प्रिंसेस कट के पार्ट्स कट करूँगी। अब हमने बैक का पीस ले लिया है, यहाँ पर साढ़े तीन इंच पे मार्क किया है, ऊपर से साढ़े दस इंच पे मार्क किया और यहाँ पर हमने बैक की प्लेट भी डाल लेनी है। तो एक साइड में ये प्लेट डल गई है, दूसरी साइड में इस तरीके से पलटेंगे और थोड़ा सा टैप करके हम दूसरी साइड में भी इस प्लेट को उतार लेंगे। अब हमने देखिए मेन फैब्रिक लिया है और यहाँ से मेन फैब्रिक में ही हम स्लीव्स की cutting करेंगे, क्योंकि यहाँ पर बॉर्डर बना हुआ है तो बॉर्डर को हमने सही तरीके से एडजस्ट करना है तो यहीं पर हम इसकी cutting कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने दोनों ही पीस पहले सेट करके देखने हैं। तो देखिए ये दोनों पीस हमने अच्छे से सेट कर लेने हैं और फिर हमारे पास कितना कपड़ा साइड में बचा है इस चीज़ को देखना है। और यहाँ पर हमने स्लीव्स की लेंथ चेक कर लेनी है कि कितनी लेंथ हमारे पास आ रही है। तो यहाँ पर देखिए मैंने पिनअप कर लिया है इन दोनों पीसेस को और स्लीव की लेंथ हम यहाँ पर चेक करेंगे तो साढ़े नौ इंच मुझे रेडी चाहिए। तो देखिए यहाँ पर आराम से साढ़े नौ इंच की हमारी स्लीव्स निकल आएंगी। तो इन दोनों पीसेस की हम यहाँ पर cutting कर लेंगे और उसके बाद हम स्लीव्स की cutting करेंगे। तो यहाँ पर देखिए किनारे की साइड है तो किनारे को हम कट कर लेंगे ताकि वो फ्रंट साइड में ना दिखाई दे और पूरे ही पीस की cutting हम इस तरीके से कर लेंगे। अगर आपके पास मार्जिन ज़्यादा है तो थोड़ा ज़्यादा मार्जिन लेकर cutting करें ताकि सिलाई में कोई भी पीस छोटा ना हो। और इस तरीके से पिनअप हमने ज़रूर कर लेना है क्योंकि ये थोड़ा सा स्लिपरी कपड़ा है तो cutting आगे पीछे ना हो, इसलिए हमने पिनअप ज़रूर कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए फ्रंट और बैक के पीसेस दोनों की ही cutting हो गई है मेन फैब्रिक के ऊपर। और अब हमने यहाँ पर देखिए रॉन्ग साइड की मार्किंग ज़रूर करनी है। सीधी साइड में ही पलट कर हमने अभी इसकी cutting की थी तो अंदर की साइड रॉन्ग साइड है, यहाँ पर मार्किंग कर लेंगे ताकि stitching करते हुए इजी रहे। तो इस पीस को देखिए अब हमने इसको फोल्ड करना है और यहाँ पे स्लीव्स की cutting करनी है। तो यहाँ पर हमने चेस्ट का पांचवा भाग निकालना है, फाइव से डिवाइड करना है तो वो आएगा करीब सेवन पॉइंट एट। तो आठ इंच हम मान लेंगे और आठ में हमने दो इंच ऐड करना है तो दस इंच हो गया। तो दस इंच हमने चौड़ाई लेनी है इस कपड़े की, साढ़े नौ या दस इंच तक ले सकते हैं आप मार्जिन। तो साढ़े नौ मैंने यहाँ पर ले लिया है और आगे की साइड से देखिए हमने आधा इंच एक्स्ट्रा लेना है। यहाँ पर से हमारी स्लीव रेडी आएगी तो यहाँ से हम नाप कर देखेंगे। तो इधर देखिए हमने साढ़े नौ इंच तो हमें रेडी चाहिए, आधा इंच हम पीछे से मार्जिन का लेंगे और आधा इंच आगे, मतलब टोटल स्लीव हमने ये साढ़े दस इंच की लेनी है और विद मार्जिन। और इस तरीके से मार्क कर लेंगे। यहाँ पे हमने साढ़े तीन इंच पर मार्क करना है और यहाँ पर शेप डाल देनी है। आगे से हमने बॉटम मार्क करनी है, साढ़े पाँच इंच हमारी रेडी है और उसमें डेढ़ या दो इंच एक्स्ट्रा लेकर हम यहाँ पर मार्क कर लेंगे। तो यहाँ पर एक मार्क हम साढ़े पाँच पर लगा देंगे और उसके बाद मैंने साढ़े सात पर मार्क कर लिया, दो इंच एक्स्ट्रा ले लिया और इस साढ़े सात वाले पॉइंट को हमने पीछे साढ़े तीन वाले पॉइंट से मिला दिया है और यहाँ पर अब हम cutting कर लेंगे। तो यहाँ पर हम फ्रंट आर्म होल की शेप नहीं डालेंगे। लाइनिंग वाले किसी भी ब्लाउज़ में उसकी स्लीव में हमने फ्रंट की शेप पहले नहीं डालनी होती, लाइनिंग अटैच करने के बाद ही हम फ्रंट की शेप डालेंगे। और यहाँ आगे की साइड से भी आधा इंच मार्जिन लेकर बाकी फैब्रिक को हमने कट कर लेना है। तो यहाँ पर स्लीव्स की cutting हो गई है। सेम तरीके से हमने लाइनिंग के ऊपर भी स्लीव्स की cutting कर लेनी है। ये देखिए लाइनिंग को हमने इस तरीके से फोल्ड करना है, इसके ऊपर स्लीव्स रखनी है और यहाँ पर हम लाइनिंग पर भी स्लीव्स की cutting कर लेंगे। तो ये देखिए स्लीव्स की cutting भी हो गई है और अब हम इसकी stitching करेंगे। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले स्लीव के साथ मैं लाइनिंग अटैच कर लूँगी। तो एक हमने मेन फैब्रिक की स्लीव ले ली है और एक हमने लाइनिंग का पीस ले लिया है। देखिए सीधी साइड में अंदर की साइड स्लीव हमने सीधी रखी है और उसके साथ लाइनिंग रखी है। तो सीधी साइड अंदर की साइड रख के फिर हमने यहाँ पर देखिए क्वार्टर इंच का मार्जिन लेके स्लीव को इसके साथ अटैच कर लिया है। इस तरीके से हम नाखून से लाइनिंग को सेट करेंगे और ऐसे पलट कर हमने एक टॉप सीम लगा लेनी है। तो देखिए टॉप सीम भी मैंने लगा ली है और अब हम यहाँ पर कच्चा करेंगे। तो थोड़ा मोटा बखिया करके और स्लीव को हमने देखिए पिनअप ज़रूर कर लेना है क्योंकि ये स्लिपरी कपड़ा है। तो यहाँ पर झोल ना आए इसलिए हमने पिनअप ज़रूर कर लेना है और फिर यहाँ पर कच्ची सिलाई लगा लेंगे और सेम तरीके से ही हम दूसरी स्लीव भी रेडी कर लेंगे। तो देखिए दोनों ही स्लीव्स हमारी रेडी हो गई है। अब दोनों की सीधी साइड अंदर की साइड रखकर हमने देखिए फ्रंट शेप की भी cutting कर ली है, फ्रंट आर्म होल की। अब हमने यहाँ पर फ्रंट के दोनों पीसेस लिए हैं और एक मेन फैब्रिक लेंगे और एक लाइनिंग वाला, दोनों को एक साथ रख के हमने पिनअप कर लिया है और यहाँ पर कच्चा कर लिया है। तो दोनों ही फ्रंट के पीसेस में हम हमने यहाँ पर कच्चा कर लिया है। अब इन दोनों पीसेस को अच्छे से पिनअप कर लेंगे और यहाँ पर हम प्रिंसेस कट की cutting करेंगे। तो पिनअप हमने ज़रूर करना है अच्छे से सारी साइड से और उसके बाद हमने यहाँ पर cutting करनी है।
तो ये प्रिंसेस कट के पीसेस भी देखिए कट कर लिए हैं हमने और दो साइड से तो यहाँ पर सिलाई लगी है, बाकी जगह पर हम यहाँ पर सिलाई लगाकर कच्चा कर लेंगे। तो ये सारे ही पीसेस में हमने देखिए कच्चा कर लेना है। और अब हमने देखिए यहाँ पर नेक की मार्किंग करनी है तो सवा दो इंच पर हमने नेक मार्क किया था, ढाई इंच नीचे से किया था और यहाँ पर गले की शेप डाल दी है। तो यहाँ पर हम नेक की भी cutting कर लेंगे और यहाँ पर भी कच्चा कर लेंगे। तो सारे ही पीसेस में देखिए हमने कच्चा भी कर लिया है और अब प्रिंसेस कट के पार्ट्स हम ज्वाइन करेंगे। तो इस तरीके से हमने दोनों पीसेस को इस हाथ में रखना है और यहाँ पर स्टिच कर लेना है। आधे इंच का, आधे इंच का मार्जिन लेकर हमने यहाँ पर स्टिच कर लेना है। और प्रिंसेस कट के पार्ट्स अटैच करते हुए हमने हमेशा नीचे से ही अटैच करने हैं ताकि जो भी एक्स्ट्रा आए वो आर्म होल की साइड में आए और फिर हम फ्रंट आर्म होल की शेप डालेंगे। तो देखिए दोनों ही फ्रंट के पीस मैंने यहाँ पे रेडी कर लिए हैं और अब हमने नीचे देखिए पट्टी अटैच कर ली है, डेढ़ इंच की पट्टी लेकर और फ्रंट में भी हमने हुक पट्टी और आई पट्टी दोनों अटैच कर ली है। अब हमने नेक पर पट्टी अटैच करनी है तो इस तरीके से हम लाइनिंग का पीस लेंगे और इसके ऊपर हमने देखिए उल्टी साइड सामने रखी है फ्रंट वाले पीस की और क्वार्टर इंच का मार्जिन लेकर हमने सिलाई लगा ली है। अब देखिए हमें जितना भी फोल्ड करने के लिए मार्जिन चाहिए उतना हम मार्क कर लेंगे और बाकी फैब्रिक को हम कट कर लेंगे। तो cutting मैंने यहाँ पर कर ली है, अंदर की साइड से भी हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लेना है और यहाँ पर हमने छोटे छोटे कट्स डाल लेने हैं। और कट्स डालने के बाद हमने यहाँ पर पट्टी को इस साइड टर्न करना है और पट्टी के ऊपर हमने एक सिलाई लगानी है। देखिए सिलाई मैंने लगा ली है और अब हमने इस तरीके से फोल्ड करके यहाँ पे कच्चा करना है और फिर तुरपाई करनी है। तो पहले आप इसको इस तरीके से एक फ़ोल्ड करें और यहाँ पर प्रेस कर लें अच्छे से और उसके बाद आप दूसरा फोल्ड करें तो बहुत अच्छे से फिनिशिंग आएगी और नेक अच्छा सा रेडी होगा। तो देखिए मैंने यहाँ पर कच्चा कर लिया है प्रेस करने के बाद। अब हमने यहाँ पर बैक का पीस लिया है और देखिए इसकी रॉन्ग साइड सामने रखी है। इसके ऊपर हम लाइनिंग का पीस रखेंगे, सारी साइड से पिनअप कर लेंगे और कच्ची सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने कच्ची सिलाई लगा ली है सारी साइड से।
अब देखिए मैंने एक पेस्टिंग पेपर लिया है, इसको फोल्ड में रखा है और ढाई इंच ऊपर से चौड़ाई ली है गले की।
और यहाँ पर देखिए हाफ़ इंच ऊपर मार्जिन का छोड़ देंगे और नीचे दस इंच पर हमने लेंथ लेनी है। नेक रेडी लेंथ हमें चाहिए दस इंच पर और यहाँ नीचे से हमने चौड़ाई में तीन इंच लिया है। नीचे से हमें ब्रॉड चाहिए और इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर लेंगे और यहाँ पर हम एक शेप डाल देंगे। तो जिस भी शेप का आपको नेक चाहिए उस शेप को आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। और ये 10 इंच से नीचे भी मैंने एक इंच एक्स्ट्रा लिया था। इस तरीके से एक्स्ट्रा लेकर हम यहाँ पर मार्किंग करेंगे और फिर cutting कर लेंगे। तो नेक की cutting हमने कर ली है। अब इसको हम एक एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेंगे। यहाँ पर देखिए इसको चौड़ाई में हमने ज़रूर मार्क करना है पेस्ट करने से पहले। चौड़ाई हमने ली थी ढाई इंच मतलब पाँच इंच। तो पाँच इंच पर मार्क किया और फिर बुकरम को पेस्टिंग पेपर को रखकर हमने पेस्ट कर लिया। अब हमने ऊपर भी कट डाल लिया और नीचे भी देखिए सेंटर पॉइंट की मार्किंग कर ली है। अब हमने बैक का पीस लेना है और इस पर भी हमने सेंटर का कट डालना है और नीचे सेंटर लाइन मार्क कर लेनी है ताकि नेक हमारा बिल्कुल सेंटर में अटैच हो। तो इस तरीके से सेंटर की मार्किंग कर ली है, इसके ऊपर हमने नेक रखना है। तो देखिए सेंटर में मैंने एक कच्ची सिलाई भी लगा ली है बैक के पीस में ताकि कपड़ा बिल्कुल भी इधर उधर हिले ना सिलाई लगाते हुए। और बुकरम के साथ साथ में अब हमने सिलाई लगानी है।
तो यहाँ पर आपने एक चीज़ ध्यान रखनी है कि जब हम बुकरम पर या पेस्टिंग पेपर पर cutting करते हैं नेक की तो चौड़ाई हम उतनी ही रखते हैं जितना हमें रेडी नेक चाहिए। तो यहाँ पर ढाई इंच पर मुझे चौड़ाई रेडी चाहिए थी तो ढाई इंच मैंने पेस्टिंग पेपर पर रखा है। और फ्रंट वाले नेक में हमने कपड़ा अटैच करके स्टिच करना था तो इसलिए मैंने वहाँ पर सवा दो इंच रखा था। तो यहाँ पर नेक रेडी है, यहाँ पर प्रेस कर लेंगे और नीचे हमने एक पट्टी लगाकर फोल्ड कर लिया है और दोनों प्लीट्स भी डाल ली है। अब हमने यहाँ पर नेक पर लेस अटैच करनी है तो देखिए लेस को इस तरीके से रखेंगे और बिल्कुल सेंटर में हम एक सिलाई लगा लेंगे।
तो इस तरीके से हमने सेंटर में एक सिलाई लगानी है और ध्यान रखना है कि लेस को हमने थोड़ा सा लूज़ छोड़ते हुए स्टिच करना है, खींचना नहीं है क्योंकि अगर हम खींचेंगे तो इसमें खिंचाव आ जाएगा बैक के पीस में और बिल्कुल भी फिनिशिंग नहीं आएगी। तो यहाँ कॉर्नर पर आकर हमने थोड़ा सा और लूज़ रख के यहाँ पे कॉर्नर बनाना है और इस तरीके से हमने पूरी ही लेस को ऊपर तक स्टिच कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर लेस स्टिच हो गई है। अब हमने दूसरी लेस लगानी है, मतलब थोड़ी गैपिंग पर और लेस लगानी है। तो इस तरीके से मार्क कर लेंगे हम, यहाँ पर एक थोड़ा सा पैटर्न मार्क कर लेंगे और बीच में हमने वी बनाना है तो इसको भी हम इस तरीके से मार्क कर लेंगे। दो वी बनाएंगे हम इस तरीके से, सेंटर की मार्किंग ज़रूर कर लेंगे। और उसके बाद देखिए इसको थोड़ा सा डार्क कर लेंगे और इस साइड भी हमने सेम मार्किंग कर लेनी है जैसे दूसरी साइड की है, और यहाँ नीचे तक कर लेंगे। इसके बाद हमने गैपिंग जो जितनी भी है दोनों साइड इसको मेज़र कर लेना है हमने टेप से, ताकि दोनों साइड इक्वल गैपिंग रहे। इस तरीके से हमने मेज़रमेंट ले लेना है दोनों साइड का। और अब हमने लेस लगानी है सेम मार्किंग के ऊपर। तो पहले हम सेंटर में लगाएंगे। तो देखिए इस तरीके से बिल्कुल मार्किंग के ऊपर हमने लेस रख ली है और इस तरीके से कॉर्नर ज़रूर बनाना है हमने, बीच में आकर सुई नीचे डाल के रखनी है फिर फुट उठाकर दूसरी साइड में स्टिच करना है। तो इस तरीके से हमने एक लेस लगा ली है। अब दूसरी भी हमने सेम तरीके से लगानी है और अब हमने साइड्स की लगानी है। तो इस साइड से हम देखिए मेज़रमेंट ले लेंगे किस तरीके से हमारी लेस आएगी और यहाँ से हमने लगाना स्टार्ट करना है।
और यहाँ पर हमने देखिए डबल स्टिच ज़रूर कर लेना है, जहाँ पर हमारी ये नीचे वाली लेस दिखाई दे रही है, इसके ऊपर हमने डबल स्टिच कर लेना है ताकि ये खुलकर बाहर की साइड को ना आए। और सेम तरीके से हमने देखिए दूसरी साइड में भी अटैच कर लेनी है लेस, ऊपर की साइड से लगाना स्टार्ट करेंगे और सेम उसी तरीके से लगाएँगे जैसे हमने दूसरी साइड में लगाए। यहाँ पर हमने लेस के ऊपर देखिए चढ़ाकर स्टिच करना है और दोनों जगह हमने डबल स्टिच स्टिच ज़रूर कर लेना है। और ध्यान रखना है कि लेस को स्टिच करते हुए हमने थोड़ा लूज़ रखकर स्टिच करना है, वरना यहाँ पर फिनिशिंग नहीं आएगी। तो अब देखिए हमने यहाँ पर सेंटर में बटन अटैच करने हैं, तो यहाँ पर देखिए मैंने दो बटन्स ले लिए हैं और इस तरीके से हम इसको यहाँ पर ऐड करेंगे। तो अब हमने देखिए यहाँ पर शोल्डर अटैच कर लेने हैं, तो शोल्डर अटैच हो गए हैं और अब हमने साइड्स की सिलाई लगानी है, तो अच्छे से हमने इसको पिनअप कर लेना है। फ्रंट पीसेस हमने पिनअप कर लिए हैं और अच्छे से सारी साइड से पिनअप करके जो भी एक्स्ट्रा आ रहा है तो आर्म होल की साइड से हम उस पीस को कट करके इक्वल कर लेंगे। और अब हमने देखिए सीधी साइड से एक सिलाई लगाई है किनारे की और उल्टी साइड से भी लगा ली है। अब हमने देखिए फिटिंग की मार्किंग करनी है, तो ये जो बड़ी पट्टी है हमारी आई वाली, इसे छोड़ देंगे और उसके बाद हमने पौने दस इंच पे मार्क किया है। अब यहाँ पर हुक वाली पट्टी पर करेंगे तो पट्टी को ऐड करके ही हमने मार्क करना है। पौने दस इंच पर इधर भी मार्क कर लिया। अब नीचे से हमने कमर की मार्किंग करनी है, तो साढ़े सात इंच पर मार्क कर लिया कमर का। दूसरी साइड भी हम साढ़े सात इंच पर मार्क कर लेंगे, लेकिन पट्टी को छोड़कर करेंगे। अब हम मार्किंग फिटिंग कर लेंगे और देखिए स्लीव्स भी हमने यहाँ पर अटैच कर ली है और यहाँ पर हमारा ब्लाउज़ रेडी हो गया है। बस हमने हुक अटैच करने हैं और आई बनाने हैं यहाँ पर, और तुरपाई भी हमने यहाँ पर कर ली है। तो देखिए ये है हमारे ब्लाउज़ की फाइनल लुक। यहाँ पर मैंने तुरपाई भी कर ली है और हुक आई भी बना लिए हैं। तो देखिए ये है इस ब्लाउज़ की बैक साइड। तो ब्लाउज़ हमारा बहुत ही सुंदर बनकर रेडी हुआ है, फिनिशिंग के साथ हमारा ये डिज़ाइन भी रेडी है। तो वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताएं, अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।